नमस्कार। Cyber crime police station Hyderabad के तरफ से कुछ दिनों पहले दो केस का रजिस्ट्रेशन हुआ था। ये दो केस ONLINE GAMING से जुड़ा हुआ है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, यूज़ ऑफ इंटरनेट प्लेटफॉर्म पिछले 15-20 सालों से हर चीज़ को कन्वर्ट कर रहा है ऑनलाइन फैसिलिटी में, और गेमिंग और इस तरह के कुछ दूसरे क्राइम्स भी इंटरनेट प्लेटफॉर्म पे अब हो रहे हैं। Telangana government, Telangana state country में सबसे पहला स्टेट था जो ONLINE GAMING को इलीगल करार करते हुए एक एक्ट पास किया था, और इसीलिए जहां दूसरे स्टेट 100 साल से ज़्यादा पुराना लॉ पर अभी चल रहे हैं, तेलंगाना इन्वेस्टिगेशन को एक नया टीथ, एक नया पावर मिला by the act which was passed by Telangana assembly. इसके तहत दो केसेस जो रजिस्टर हुए उसमें क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी, चीटिंग और Telangana ONLINE GAMING prohibition act के तहत केस रजिस्टर हुआ था। इसमें इन्वेस्टिगेशन के समय पता चला कि लगभग 97,000 रुपीस एक केस में और 1,64,000 दूसरे केस में चीटिंग हुआ। इस क्राइम में जो एमओ है उसके तहत जो सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म है टेलीग्राम, वो टेलीग्राम ग्रुप यूज होता था और टेलीग्राम ग्रुप में केवल रेफरेंस से ही एंट्री मिल सकता है और ये रेफरेंस या तो सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर या किसी मेंबर के थ्रू नए नए लोगों को एंट्री मिलता था और उसके बाद एंट्री के बाद हर एंट्री पे कमीशन भी मिलता था। इसमें जो कंपनीज के नाम बाहर आए हैं उसमें लिंक्विन, स्पॉट, स्पॉट पे, डोकी पे और इन सब कंपनीज में कुछ डायरेक्टर्स इंडियन हैं, कुछ डायरेक्टर्स चाइनीज हैं। अभी तक जो इन्वेस्टिगेशन हुआ है और उसमें 4 लोगों की, की गिरफ्तारी हुई है, उसमें एक चाइनीज भी है। बाकी कंपनीज जिसके नाम इसमें आए हैं उसमें growing growing Infotech, Silly consultancy services, Pan Yung technologies, Daisy link financial, Huaho financial और इसमें जो डायरेक्टर्स हैं जो इससे जुड़े हुए हैं उनके नाम है राहुल महाजन, गुड़गांव के रहने वाले, लिंग यांग चाइना के रहने वाले, मिंग यांग चाइना के रहने वाले, जिनलिंग वैन चाइना के रहने वाले, नीरज कुमार तुली दिल्ली के रहने वाले, धीरज सरकार गुड़गांव के रहने वाले। ये लोग जो डोमेन नेम सर्वर यूज़ करते हैं, ये सब गेमिंग Website चाइना बेस्ड है और जो इसका पूरा डेटा है वो क्लाउड बेस्ड डेटा मैनेजमेंट है। एंटायर टेक्निकल ऑपरेशन चाइना से इसका डायरेक्शन होता है by the directors of Chinese origin. और अभी तक के मुताबिक जो इन्वेस्टिगेशन हुआ है जिसके तहत 1100 करोड़ से ऊपर का इन्वेस्टमेंट इसमें हुआ था। और एक कैरेबियन आइलैंड में एक जगह है केमेन आइलैंड, जिसको कि एक टैक्स हेवन माना जाता है, वहाँ भी इस कंपनी का एग्जिस्टेंस और लिंक अभी तक बाहर आया है। साइबर क्राइम पुलिस स्टेशन के तरफ से इन्वेस्टिगेशन के दौरान अभी तक जो बैंक अकाउंट सीज हुआ सीज, सीज हुआ है उसमें 30 करोड़ अमाउंट का सीज, सीजर हुआ है, जो कि एचएसबीसी बैंक गुड़गांव में लोकेटेड है। और आपको मैं पहले बता चुका हूं कि जो चार लोग गिरफ्तार हुए हैं उसमें एक चाइनीज भी है। इससे जुड़ा हुआ ONLINE GAMING जो होता है चेन्नई और दूसरे शहर में कुछ विक्टिम लोग सुसाइड भी किए हैं। इसीलिए मैं आप लोगों के मार्फत से parents, teachers, young boys and girls को ये कॉशन करना चाहता हूँ। Number one, online gaming is illegal in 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 Telangana. Number two, it is also causing depression, suicide and other things in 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 many other places. मैं इसमें हमारे CCS cyber crime police station के जो ऑफिसर जिन्होंने बहुत लाजवाब काम किया है इस इन्वेस्टिगेशन में, मैं उनको बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहता हूं, जिसमें हमारे sub inspector officer Madan cyber crime police station के, inspector Mohan cyber crime police station, constable officer Maheshwar Reddy, constable office officer Sunil, constable officer Chari और एसीपी प्रसाद, ये सब मिलकर बहुत अच्छा इन्वेस्टिगेशन किए। राइट फ्रॉम बिगिनिंग हमारे joint CP DD Avinash Mohanty.
दूसरे एजेंसी से भी कोऑर्डिनेट करते रहे और अभी हमको आगे भी करना है, जैसे कि enforcement directorate, income tax department, registrar of companies and overall guidance by Additional Commissioner of Police Crime Branch Shikha Goyal. I convey my hearty congratulations to the entire police team. Thank you.